जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। नोटिफिकेशन आप यहां पर ध्यान से देखिए, ये नोटिफिकेशन भारत सरकार की तरफ से जारी किया गया है और नोटिफिकेशन का डेट आप यहां पर देखिए, 18/9/2024 की डेट को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। मैं आपको बता दूं, ये जो आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है एक sarkari naukari के तौर पे जारी किया गया है, जिसमें आपको बहुत सारे पोस्ट देखने को मिल रहे हैं। इसमें आपको पोस्ट मेडिकल ऑफिसर का भी देखने को मिलता है, साइंटिस्ट टेक्निकल का भी देखने को मिल जाता है, टेक्निकल असिस्टेंट का भी देखने को मिल जाता है, टेक्नीशियन बी का भी पोस्ट है, ड्राफ्टमैन बी का भी पोस्ट है और यहाँ पर आपको असिस्टेंट का भी पोस्ट देखने को मिल जाता है। मतलब कि पोस्टों की संख्या इसमें कमी नहीं है, यहाँ पर अप्लाई करने वाले छात्रों की कमी है। यदि आप भी आईटीआई या डिग्री डिप्लोमा के छात्र हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से एक ही चीज करूंगा, यदि आप इस तरह की vacancy के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे जरूर दबाइएगा। चलिए इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हैं। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देखिए, ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है इंडियन स्पेस रिसर्च और ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत, जिसमें यहाँ पर आपको लोकेशन देखने को मिल जाता है बेंगलुरु का। लेकिन ये जो फॉर्म है आप किसी भी राज्य के अंतर्गत आते हैं, आप चाहें तो इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आ जाइए, यहाँ पर आप नोटिफिकेशन को स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो पहला पोस्ट देखने को मिल जाता है, इसमें आपको वीना विमानन चिकित्सा का पोस्ट देखने को मिल जाता है, जो कि मेडिकल लाइन का पोस्ट है। और इसमें आपको जो एक सीट खाली देखने को मिल जाती है, वो भी केवल यहाँ पर जनरल के लिए सीट है। इसमें जो यहाँ पर मांगा गया ग्रेजुएशन मांगा गया है और इसमें साथियों जो आपका सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। वहीं आप यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर खेल चिकित्सा का पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें टोटल एक सीट खाली है, वो भी यहाँ पर जनरल के लिए है। तो यहाँ पर भी आपको मेडिकल लाइन से संबंधित यहाँ पर आपसे क्वालिफिकेशन मांगा गया। क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से आपका जो होना चाहिए एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए, तब आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर साथियों यहाँ पर मांगा गया कि किसी भी प्राप्त मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से खेल चिकित्सा में एडी न्यूनतम दो वर्ष का अनुभव भी होना चाहिए, मतलब कि एक्सपीरियंस यहाँ पर जरूरी है। तो ये ग्रेजुएशन वालों के लिए। और यहाँ पर देखिए एक और यहाँ पर पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मेडिकल ऑफिसर का पोस्ट है, जिसमें एक सीट खाली है। और इसमें जो यहाँ पर मांगा जा रहा है किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से आपका एमबीबीएस का डिग्री होना चाहिए, प्लस यहाँ पर दो साल का अनुभव भी होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर एक और आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें यहाँ पर आपको और संरचनात्मक डिजाइन का यहाँ पर पोस्ट है जिसमें एक सीट खाली है। इसमें भी यहाँ पर सेम क्वालिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। इसमें बी बीटेक यहाँ पर मांगा जा रहा है। अब यहाँ पर नीचे आ जाइए। यदि बात करें डिप्लोमा छात्रों के लिए तो डिप्लोमा छात्रों के लिए यहाँ से शुरू होती है वैकेंसी। या आप नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अगला पोस्ट यहाँ पर सुरक्षा का पोस्ट है, जो कि यहाँ पर सेफ्टी आपको देखने को मिल जाता है पोस्ट। ये आपका सेफ्टी का पोस्ट है जिसमें एक सीट खाली है और यहाँ पर भी बी बीटेक यहाँ पर मांगा जा रहा है। अब नीचे आ जाइए। अब यदि बात करते हैं आईटीआई छात्रों के लिए तो आईटीआई के छात्र आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाइएगा। जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर मैकेनिकल का पोस्ट देखने को मिल जाता है जिसमें डिप्लोमा धारक अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग के में प्रथम श्रेणी में डिप्लोमा आपने कंप्लीट कर रखा है तो अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें यहाँ पर टोटल तेरह सीट आपको खाली देखने को मिल जाती है। और इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो रिटन टेस्ट प्लस यहाँ पर स्किल टेस्ट के द्वारा किया जाएगा। टोटल इसमें बारह सीटें, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर एक आपका इलेक्ट्रॉनिकी देखने को मिल जाता है पोस्ट, इसमें भी आपका डिप्लोमा मांगा गया है और डिप्लोमा आपका होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिकी इंजीनियरिंग में प्रथम आपका श्रेणी में डिप्लोमा का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए और इसमें आपका लिखित परीक्षा होगा प्लस कौशल परीक्षा होगा, ध्यान रखिएगा, मतलब कि स्किल टेस्ट होगा। अब यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो इलेक्ट्रिकल का भी देखने को मिल जाता है, फोटोग्राफी सिनेमा भी आपको देखने को मिल जाता है, सॉरी सिनेमेटोग्राफी भी आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको मैक्रोलॉजी भी देखने को मिल जाती है और यहाँ पर नीचे आते हैं तो अब यहाँ पर शुरू होता है आईटीआई छात्रों के लिए। तो आईटीआई छात्रों के लिए पहला ट्रेड यहाँ पर फीटर देखने को मिल जाता है। दूसरा ट्रेड आप साथियों देखिए, इसमें यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक रखा गया है और तीसरे नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पर एसी एंड रेफ्रिजरेशन का पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर चौथा पोस्ट है वेल्डर का, पांचवें नंबर पे मशीनिस्ट का और यहाँ पर छठवें नंबर पे इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है, सातवें नंबर पे टर्नर का पोस्ट है और यहाँ पर आपको ग्राइंडर का पोस्ट भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप नीचे आ जाते हैं तो ड्राफ्टमैन मैकेनिकल का भी पोस्ट देखने को मिल जाता है। इतने यहाँ पर टोटल सीट खाली है ITI वालों के लिए, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर एक और पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है जो कि ड्राफ्टमैन सिविल का है। इसमें भी आईटीआई के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन एनटीसी और एनएससी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, वो भी ड्राफ्टमैन सिविल ट्रेड के अनुसार, ध्यान रखिएगा। इतने आपको देखने को मिल जाते हैं। आगे जो यहाँ पर जो सारे पोस्ट देखने को मिल जाते हैं, एक पोस्ट इसमें दसवीं पास के लिए भी है। यहाँ पर एक पोस्ट आपको सहायक का देखने को मिल जाता है जो कि राजभाषा का यह पोस्ट है। इसमें यहाँ पर टोटल चार सीट खाली है, लेकिन इसमें जो योग्यता मांगी गई है दसवीं पास मांगी गई, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। न्यूनतम साठ परसेंट अंकों के साथ आपका स्नातक या यहाँ पर टेन पॉइंट स्किल के अंतर्गत आपका होना चाहिए, मतलब कि यहाँ पर ग्रेजुएशन मांगा गया है, ना कि यहाँ पर दसवीं पास मांगा गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो किस तरह होगा, तो लिखित परीक्षा और यहाँ पर कौशल परीक्षा के अंतर्गत आपका किया जाएगा। यदि बात करें आईटीआई छात्रों की क्वालिफिकेशन की, तो आप यहाँ पर ऊपर आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको जो ट्रेड देखने को मिल जाता है फीटर का, मान लीजिए फीटर ट्रेड से आपने आईटीआई कंप्लीट कर रखा है तो आपका सबसे पहले तो दसवीं पास होना चाहिए, प्लस इसमें आपका आईटीआई का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए, या आपके पास एनटीसी का कोर्स है या एनएससी का कोर्स है फीटर ट्रेड से, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। और ये ध्यान रखिएगा आपका जो कोर्स कंप्लीट होना चाहिए वो एनसीवीटी से ही होना चाहिए, अदर से नहीं होना चाहिए, ये बात आप ध्यान रखिएगा। बाकी साथियों आप नीचे आ जाइए, टोटल आप पोस्ट यहाँ पर काउंट करते हैं तो कितने आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है, सारे पोस्टों को काउंट कर लीजिएगा। इसमें ज़्यादा आपको सीट खाली नहीं देखने को मिल जाती है, टोटल इसमें आपको निन्यानवे यहाँ पर सीट खाली देखने को मिल जाती है। अब साथियों नीचे आ जाइए, जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो इसके बारे में वेतन के बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है, जो कि यहाँ पर यदि आप बी बीटेक के छात्र हैं तो आपके लिए अलग यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, यदि आप डिप्लोमा धारक हैं तो आपके लिए अलग सैलरी दी जाएगी, और यदि आप आईटीआई धारक हैं तो आपके लिए अलग सैलरी दी जाएगी। यदि बात करें साथियों आईटीआई छात्रों के लिए, तो आईटीआई छात्र के ध्यान रखिएगा, यदि आप आईटीआई पास पे आप फॉर्म को अप्लाई करें तो बत्तीस हजार पाँच सौ रुपये आपको वेतन दिया जाएगा, और इसमें आपका जो उम्र मांगा गया है वो अठारह से पैंतीस मांगा गया है। वहीं यदि बात करें ग्रेजुएशन छात्रों के लिए, तो यहाँ पर यदि आपके पास योग्यता ग्रेजुएशन का है तो अठारह से तीस उम्र मांगा गया है, ध्यान रखिएगा। अब साथियों नीचे आ जाइए, देखते हैं कुछ और यहाँ पर जानकारी दिया गया है या नहीं। तो यहाँ पर यहाँ पर पेमेंट के बारे में बताया गया है और ये जो फॉर्म है कब से कब तक अप्लाई किया जाएगा इसके बारे में बताया गया है, तो आप यहाँ पर डेट को ध्यान रखिएगा। आवेदन कैसे करना है और इसका जो वेबसाइट है वो क्या है, तो ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण का जो डेट रखा गया है वो उन्नीस नौ दो हज़ार चौबीस है, और ये जो फॉर्म अप्लाई किया जाएगा नौ दस दो हज़ार चौबीस की डेट से फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। मतलब कि आज की डेट है अठारह और कल की डेट है साथियों उन्नीस तारीख, तो कल की डेट से ये जो फॉर्म है अप्लाई होना शुरू हो जाएगा और अगले माह तक नौ तारीख तक ये फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप यहाँ पर देख सकते हैं W W W ISRO dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। वेबसाइट का लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे और पूरी जानकारी आप देख भी पाएंगे और आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई भी कर सकते हैं। साथ ही साथ साथियों आप इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर पाएंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप अप्लाई करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। यदि बात करें साथियों कि कितना आपको फॉर्म फीस यहाँ पर देना पड़ेगा, तो इसमें फॉर्म फीस जो रखा गया आवेदन का ध्यान रखिएगा, जो यहाँ पर सामान्य श्रेणी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर सात सौ पचास रुपये देना है। बाकी जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर दो सौ पचास रुपये देना पड़ेगा। मतलब कि यदि आप जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो इसमें आपको जो फीस देना पड़ेगा सात सौ पचास रुपये, और यदि आप एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं तो दो सौ पचास रुपये आपको इसमें फीस पेमेंट करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पर पेमेंट की यदि प्रक्रिया की बात करें तो आप किसी भी तरह से पेमेंट कर सकते हैं, पेमेंट में यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं रखा गया है। बाकी अलग-अलग यहाँ पर पोस्ट पर अलग-अलग यहाँ पर पेमेंट करने की प्रक्रिया बताई गई है, तो जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे उस समय भी आपको सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। बाकी इसमें अदर बहुत सारी जानकारी दी गई जो कि मेडिकल क्षेत्र से जो छात्र हैं वो जो फॉर्म को अप्लाई करेंगे, मैं उनसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा यहाँ पर आप पहले नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी ऐसी भी जानकारी दी गई जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और उसको आप अच्छी तरह से समझते हैं। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी वैकेंसी आती है आपको अपडेट मिलती रहेगी।